मैं सुनिता कुमारी, स्पैशल टीचर, ब्लोग पिलुखेडा, जिलाजीन से आप सभी अभिभावकों वे बच्चों का घर से पड़ाव कारियकरम में स्वाधत करती हूँ काफी वीडियो शेयर कर चुके हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि पेरेंट्स भी इस काम में हमारी मदद कर रहे हैं वो अपने बच्चों को लगातार वीडियो दिखा कर जो भी हम सिखाना चाते हैं उनको सिखा रहे हैं इसी के साथ हमने लास्ट वीडियो में एक से दस्तक की गिंती सीखी थी और उसी गिंती के आधार पर आज मैं एक नई वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें आज बच्चों को हम टाइम देखना सिखाएंगी टाइम का हमारे जीवन में बहुत ही मैत्पुन सान है और मैं ये मानती हूँ कि हर बच्चे को टाइम देखना आना चाहिए ये जीवन की एक बेसिक नीड भी है कि सुबह हुई है, दुखैर हुई है, श्याम हुई है, रात है, कौन सा समय चल रहा है ये बच्चे को पता होना चाहिए क्योंकि हमारे जीवन के सभी कार्यक्लाब जब भी हम टाइम देखना सीकते हैं तो उसके लिए बेसिक रिक्वायर्मेंट है कि हमें नमबर्स की पहचान होनी चाहिए जब तक हमें अंकों की पहचान नहीं होगी तब तक हम टाइम नहीं देख पाएंगी तो सबसे पहले लास्ट वीडियो में भी हमने सीखा था एक बार फिर रिपीट करते हैं हमें अंकों की पहचान कैसे करनी है और किस तरह से अंकों को समझना है हमें एक बार रिपीट करेंगे ये है एक ये है दो तीन चार पांच छें साथ आठ नो और ये हो गया हमारा दस उसके बाद हमें चाहिए 11 11 के लिए हमने डबल बन को जोड़ के दिखाया आपको ये हो गया 11 नंबर और ये हमारा हो गया 12 नंबर जब हमें अंकों की पहचान होगी तो टाइम देखना बहुत ही ईजी हो जाएगा उसके बाद मेरे पास यहां पर एक घड़ा है इस घड़े की माद्यम से हम टाइम देखना सिखेंगे हमारे पास ये घड़ी है और इस घड़ी में हमें साफ दिखाई दे रहा है यह हमारे पास 1-12 तक के नमबर्स है जो कि मैंने अभी आपको ब्लाउग्स पर दिखाए थी इसमें भी हम पहचान कर लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ज्यारा, बारा और इसमें हमारे पास गड़े के अंदर सुया हैं जिनको हम इंगलिस में नीडल्स बहुते हैं हिंदी में दो सुया हैं जो छोटी और थोड़ी सी मोटी सुया है वो गंटों को दिखाती है और जो थोड़ी सी लंबी सुया है इसके थोड़ी सी पतली भी है ये मिनट्स को दिखाती है हमारे पास एक और सुया होती है जो थोड़ी इन दोनों से बिल्कुल पतली होती है जो जल्दी जल्दी चलती है वो seconds को दिखाती है लेकिन पहले हम गंटे और minutes का concept लेंगे अब हम एक चीज जानेंगे जब भी हमारी सुईंग बारा से एक पर आती है तो बारा बज़कर पांच मिनट इसमें हमें ये समझना है कि पांच मिनट का difference कैसे है तो इसको हम easy way में इस तरह से भी समझ सकते हैं इधर देखे बोड़ पर जब हमारी सुईंग एक पर आएगी मिनट्स वाली सुईंग हम मिनट की सुईंग की बात कर रहे हैं यांपर एक पर आएगी तो पांच मिनट उपर हो जाएंगे तो दस मिनट उपर हो जाएंगे तीन पर आएगी तो पंद्रेमिनट चार पर आएगी तो वीस मिनट पांच पर आएगी तो पचिस मिनट छे पर आएगी, तो तीस मिनट साथ पर आएगी, तो पैंतिस मिनट आट पर आएगी, तो चालिस मिनट नो पर आएगी, तो पिनतालिस मिनट दस पर आएगी, तो पचास मिनट ग्यारा पर आएगी, तो पचपन मिनट और बारा पर आएगी, तो next hour complete हो जाएगा हमारा तो हमें 5 पांच एड़ करते जाना है पांच मिनट में फिर 5 मिनट एड़ करते जाना है जिस तरह से 5 जमा में 5 फिर 5 जोड़ दीजिए next पर जाते ही फिर 5 जोड़ दीजिए next पर जाते ही इस तरह हमें हर मिनट के बाद पांच जोड देना है इस तरह से हम देखना सीखते हैं हमारी सुई अब 12 पर है और ग्रीन सुई जो मिनट के इसको भी हम 12 पर कर देते हैं तो इसका मतलब हमारे घड़े में 12 बजे हैं उसके बाद हम अपनी सुई को एक पर ले जाते हैं मिनट वाली को तो अभी मैंने बता था कि एक पर जब मिनट की सुई जाती है तो पांच मिनट उपर अब बारा बजगर पांच मिनट हो गए हैं अब इसको हम दो के सामने ले जाते हैं तो दो पर जाएगी तो दस मिनट उपर पांच मिनट के पांच में पांच और जोड़ दें तो दस मिनट हो गए हमारे पास तो बारा बज़कर दस मिनट तीन पर जाएगी तो बारा बज़कर पंदरा मिनट चार पर जाएगी तो बारा बज़कर बीस मिनट पांच पर आएगी तो बारा बज़कर पच्चिस मिनट छैंपर आएगी तो बारा बज़कर तीस मिनट और जब हमारा हाफ आर कंपलीट होता है तो वहाँ हम आधा घंटा उपर भी बोलते हैं जैसे बारा बज़कर 30 मिनट को हम साड़े बारा बज़े भी बोलते हैं उसके बाद यह 7 पर आएगी मिनट की सुई तो बारा बज़कर 35 मिनट हर बार हम 5 एड़ कर रहे हैं जैसे मैंने बता था फिर 8 पर आई तो बारा बज़कर 40 मिनट 9 पर आई तो 12 बज़कर 45 मिनट 10 पर आई तो 12 बज़कर 50 मिनट 11 पर आई तो 12 बज़कर 55 मिनट और जब ये एक पर आ जाएगी तो पूरा एक बज़ गया ये हमारा ये सुई 12 पर रहेगी और ये सुई दीरे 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 टाइम के साब से अपने आप एक के सामने आ जाएगी और मिनट वाले सुई हमारी 12 पर आ जाएगी तो वहाँ पर हमारा आर कंप्लीट हो जाता है इसी तरह से हम मिनट और आर्स का पताल रगाते हैं जब ये सुई हमारी दो पर होगी और ये सुई बारा पर होगी तो दो बजेगे जब ये मिनट की सुई घूमकर 6 पर आजाएगी और ये सुई 2 से दिरे दिरे आगे बढ़ जाएगी इसका मतलब दो बजकर तीस मिनट यानि धाई बढ़ चुके है यहाँ पर तीस मिनट होते हैं चेह पर और जैसे ही बढ़ते जाएंगे तीस से पैथिस साथ पर आट पर पैथिस से चालिस और नो पर चालिस से पिन तालिस अब हम अपनी सुई को दिरे-दिरे नाइन पर ले आए हैं तो अब यह हमारा टाइम होता है दो बजकर यहाँ हमारे तीस मिनट थे पैथिस चालिस पिन तालिस दो बजकर पिन तालिस मिनट उसके बाद इसी तरह से यह सुई दिरे-दिरे गुमती है अगर इसको हम 11 पर लाकर छोड़ दें तो यह हमारा क्या टाइम दर्शाएगी कि यह दो बज़ कर 55 मिनट हुए हैं यानि तीन बजने में अभी 5 मिनट बाकी हैं और जैसे ही यह सुई हमारी 3 पर जाएगी और मिनट वाली सुई 12 पर आएगी तो इसका मतलब पूरे 3 बज सिखेंगे और एक और चीज़ दिखाती हूं जो हमारे टाइम सीखने के कंसेप्ट को और इजी कर देगा हमारे पास यह कुछ स्टैम्प है टाइम के स्टैम्प हैं हमारे पास और इस इस सेक में हमारे पास क्लॉक भी होते हैं इस स्टैम्प की मदद से मैं आपको टाइम का प्रॉक बनाना वो टाइम देखना सिकाती हूँ यह हमारे पास स्टेंप पैड है इसमें हम स्टेंप को रखेंगे इस तरह से अच्छे से डिक परेंगे और फिर इसको उठाएंगे और अपने खाली पेपर पर ऐसे लगा देंगे यह देखो बच्चो ध्यान से देखो इसमें हमारे पास एक स्टेंप में प्लोक की आकरिती बन गई है आप इसे घर पर अपने हाथ से भी बना सकते हैं और इस तरह से आप इसमें टाइम की नीडल्स बनाएंगे जैसे आपने एक नीडल यह बना दिया है और दूसरी नीडल को यह शेप देगी है और हम अपनी सुईयों को ऐसे बना बना कर नीचे टाइम लिख सकते हैं जैसे मैंने इसको 12 से थोड़ा आगे बनाया है यह हमारी आर किस हुई है यह हमारी मिनट किस हुई है इसको हमने तीम के सामने रखा है इसके नीचे हमें टाइम का ब्लॉक बना लेंगे इसमें हम टाइम कितना हुआ है 12 बज कर मिनट की सुई 12 से लेकर है यानी बारा मिनट में आपको आपको दिखाती हूं यह हमारे ऋसamaan कंने वी थो लगा दिया है और यहां पर एक घड़ी छप गई है इसमें भी हमें सेम इसी प्रोसीजर से मैं यहां आपको टाइम बताती हूं कि हमें इसमें कितना टाइम बजाना है इसमें हमें छे बज़ कर 45 मिनट यह टाइम शो करना है तो इसको हम कैसे करेंगे जो हमारी गंते वाली सुई है यानि आर्स वाली मोटी जो सुई है वो हम 6 पर लेकर आएंगे उसके बाद जो मिनट वाली सुई है हमें 45 मिनट दिखाने हैं उसको हम 9 के सामने लेकर आएंगे तो ये हमारी सुईया काइम दिखाती है 6 बज कर 45 मिनट इसी तरह से हमारे पास एक राउंड शेप में स्टैम्प है इस स्टैम्प को हम स्टैम्पेड पे यूज़ करते हैं पहले और बाद में अपने पेपर पर लगाते हैं यह हमने राउंड शेप में यह हमारे पास इसके उपर एरो है एरो से हमें पता चलता है कि हमने किस तरह से इसको यूज़ करना है जैसे यहां पर यह थोड़ा तेड़ा हो गया है तो इसको हम दुबारा से सी दायरो करके लगाएंगी और बिल्कुल सीधी शेप बनेगी तो इसके रिचे हम टाइम डालेंगे कि हमें क्या टाइम दिखाना है यहां हम टाइम दिखा रहे हैं पांच बज कर पचास मिनट इसके लिए हमें कौन सी नीडल की जरूर्थ बढ़ेगी आर्स्त वाली नीडल यानि गंटे वाली सुई गंटे वाली सुई को हम पांच से थोड़ी आगे लेके आएंगे छे के पास और जो मिनट वाली सुई है उसको हम दस पर लेकर जाएंगे तो इस तरह से हम बार-बार टाइम देखने की प्रैक्टिस करेंगे और टाइम की नीडल से बनाने की प्रैक्टिस करेंगे और नेचे हम टाइम लिखते जाएंगे यह एक अच्छा एक्जांपल है स्टैंप्स के दुवारा हम अपने घड़े की आकरतिया बनाएंगे और अपना नीचे टाइम लिखेंगी एक वक्षीट है मेरे पास में आप सब के लिए इसको मैं आपके वर्टसप वीडियो पर भेजूंगी इसके फोटोज आपको इस वी और इसमें आपने अपने पैरेंट्स से यहाँ पर टाइम लेना है नीचे और आपने क्या करना है उपर नीडल्स बना देने हैं जैसे टाइम यहाँ पर दिखाना है जैसे यहाँ पर हमें दिखाना है टाइम 2.30 तो 2.30 पैरेंट्स आपको यहाँ पर टाइम देगा आप न वाला नीडल बनाएंगे और 30 मिनट्स के लिए 6 के उपर मिनट वाला नीडल बनाएंगे तो इस तरह से आपने ताइम देखने की प्रैक्टिस करनी है और यह वाक्षीट घर के कम्प्लीट करनी है इसी सेप में आप एक पैंसिल और परकार लेकर केंपस के द्वारा एक और सेफ बना ले और उसके बाद आप इसमें अपने टाइमिंग लिखने ही इसी तरह से वॉरक्षीट से देखकर और उसके बाद आप पैरेंट्स से यहाँ पर टाइम ले नीचे की जो फोर लाइन से हैं इनमें पैरेंट आपको needle बना कर देगा और घंटे और मिनट की सुन्या बना कर देगा और उनको देखकर आप यहाँ पर time लिखेंगे second work sheet फिर है हमारी इसी तरह से इसले भी parents help करेंगे और बच्चा time बना कर देगा parents एक में time के needle बनाएंगे बच्चा नीचे time लिखेंगा फिर parents यहाँ पर time लिखेंगे और बच्चा needle बनाएगा इसी तरह से यह वाक्षिट मैं आपके पास भेज रही हूँ और आपको इन पर practice करनी है पूछना समझ में आए पर parents से पूछना है और दुबारा नेक्स्ट वीडियो में भी हम इसको discuss कर सकते हैं इस तरह से हमारे पास यह और सेप के वरक्षिट हैं उसके बाद यह स्वेर सेप के जो घड़े होते हैं उनके वरक्षिट हैं सेम आपने वही प्रोसीजर रखना है parents एक लाइन में needle बना कर देगा आप needles को देखकर time find out करोगे कि कितने time हो गया है और यहाँ पर fill करोगे second में parents नीचे वाले box में time लिखेगा और आप time को देखकर needles बनाएंगे इसी तरह से हमारे पास यह भी बहुत सारे बक्षिट हैं और उसके बाद round shape के बिगड़े होते हैं हमारे पास तसलिए है यह round shape में है तो इस तरह के clock आप बनाएंगे अपनी notebook में और time लिखेंगे फिर parents से यहाँ पर time लेंगे और आप needle बना कर time show करेंगे फिर नीचे की row में parents आपको नीचे time लिखेगा आप needles बना कर time show करेंगे तो इस तरह से आप time देखना सीखेंगे और बार बार चक्तिस करने से आपको time देखना बिलकुल सही आ जाएगा तो अच्छा प्यारे बच्चों आज हमने time देखना सीखा और मुझे विश्वास है आपको समझ भी आ गया होगा नमबर्स की पहचान भी आपको हो गई होगी चोंकि पहले वीडियो में हमने नमबर्स ही सीखे थे बहुत अच्छे से तो इसी तरह से आपने practice करते रहना है और अपने concept को बिलकुल पास है और ये नीडल हमारी इधर 11 पे है तो आप कई बार confused हो जाते हैं कि ये चार बज़े हैं या बजने वाले हैं या चार से तो आपने उस चीज़ को समझना है parents से पूछ लेना है कि यहां चार अभी बज़े नहीं है यहां 11 पे है इसका मतलब कि चार बज़ने में अभी पांच मिनट रहते हैं क्योंकि 11 से जब सुनी ये 12 पर आएगी मिनट वाली तभी चार बज़ेंगे तो इस तरह से parents भी आपको इसी इसली समझा सकते हैं तो पहले हम घड़े पर time देखना सीखेंगे क्योंकि इसमें जो नंबर से वह easy होते हैं देखने एक दो तीन उसके बाद घड़ी में थोड़ा सा कई बार अलग आता है नंबर्स की जगे हमें देखो यह में घड़ी है मेरे पास इसमें आपको दिखान करना होता है सिर्फ नंबर्स की जगे सिर्फ लाइन लगा दी जाती है और उन लाइन से ही हमें justify करना होता है कि सिर्फ से justify करते हैं कि उपर जो लाइन है वह 12 के लिए नीचे वाली लाइन 6 के लिए है side की line 3 के लिए side की line 6 के लिए है और उसी से justify करके हम time देखना सीख जाते हैं लेकिन यह practice पर होता है पहले आप इसके साथ practice करेंगे उसके बाद आप simple इस तरह की जो shape होती है यहां 12 लिखा होता है यहां दो arrow होते हैं यहां 3 लिखा होता है यहां पर फिर इसके लिए arrow होते हैं फिर 9 होता है फिर उस तरह की watch पर practice करते हैं और फिर बिल्कुल simple watch पर भी practice कर सकते हैं और आप easily time देखना सीख जाते हैं तो अच्छा प्यारे बच्चो मुझे लगता है आप सब को time देखना आ गया होगा और watch seat में जो बेजूँगी आपको उन पर practice करनी है और उसी तरह से काम करना है जिस तरह से मैंने बताया है तो आप time देखना सीख जाएंगे इसी के साथ हम इस वीडियो को खतम करते हैं ठीक है और उमीद है कि आप डेली वीडियो पर काम करेंगे देखकर और अपना result हमें बताएंगे ओके थेंक्यू